नमस्कार दोस्तों, Indian kisan चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त महेश चौधरी। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि गाय या भैंस को अडर की कोई भी बीमारी हो तो उसका देसी इलाज कैसे किया जा सकता है, जो हमारे देसी चीज़ों से ही हो सकता है। तो आइए हम उसके बारे में बात करते हैं। तो ये तीन चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ेगी। अडर के कोई दिक्कत हो, ये सूजन हो या उस उसमें दूध नहा रहा हो, तो सबके लिए हमें ये तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आप देख सकते हैं ये नेचुरल एलोवेरा जूस है, जो एलोवेरा हमें मिल जाता है, ये कहाँ पे भी मिल जाता है। तो एलोवेरा अगर एलोवेरा हो तो बहुत ही बढ़िया रहता है। मेरे यहाँ था नहीं, इसीलिए मैंने बोतल लाई थी। मेरी एक गाय को दिक्कत थी। ये हल्दी है, हल्दी पीसी हुई हल्दी है, और ये तेल है। तेल सरसों का हो तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है, बाकी कोई भी तेल चल जाता है। तो ये तीन चीज़ें हमें अडर अडर के बहुत ही काम आती है। तो मेरी एक गाय को दिक्कत थी अडर की, तो मैंने डेयरी में से विजिट बुलाई थी, उन्होंने मुझे ये तीन चीज़ें दी। ये तो मेरे घर का ही है तेल, ये दोनों चीज़ें उन्होंने मुझे दी और मैंने उनको पूछा कि इसमें क्या क्या आता है, तो उन्होंने बोला कि अगर हम ये नहीं दे, आपके पास एलोवेरा हो तो एलोवेरा और हल्दी दोनों, और तीसरा इसमें तेल मिलाना है थोड़ा, तो ये पेस्ट बनाना है। एलोवेरा, हल्दी और तेल तीनों का पेस्ट बनाना है और उसको लगाना है, मतलब सुबह सुबह, दोपहर और शाम को, दिन में तीन बार अडर पे लगाना है। जिस पे पूरे अडर में दिक्कत है तो पूरे अडर में लगा सकते हैं, एक एक या दो साइड हो तो जहाँ हो वहाँ लगा सकते हैं। और इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है, मेरी गाय को बढ़िया हो गया है काफ़ी। मैंने थोड़ी मतलब दस बारह दिन, ये आयुर्वेदिक होने के कारण हमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलता है। तो ये हम आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि ये सभी चीज़ें हमारे यहाँ आसानी से मिल जाती है। तेल भी रहता है, हल्दी भी रहती है, और एलोवेरा अगर ना हो तो बाज़ार में उसकी बोतल आपको कोई भी एलोवेरा की मिल जाएगी, जो हम गाय को पिला भी सकते हैं। लेकिन हम इसके अडर पे लगाने के लिए तो इसकी तीनों को मिला के पेस्ट बनाएंगे और उसका तीन भाग करके पूरे दिन में लगाएंगे। ऐसा दस या बारह दिन करना है हमें, तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलता है दोस्तों। तो ये देशी इलाज था जो मैंने डॉक्टर के पास से जाना, उन्होंने क्योंकि मेरी गाय को दिक्कत थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना मेरे व्यूअर्स किसानों को भी बताया जाए, ताकि उनको भी कोई दिक्कत हो तो आसानी से अपने घर पर ही इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद। मेरी चैनल पर नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू वाली बेल बेल आइकन को भी दबाएं, ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों।